हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स हिंदी में जितने भी क्वेश्चन आपको कम से कम हमने आप सभी को 80 क्वेश्चन कराए थे बहुविकल्पी, और 80 में से आपके कम से कम 15 क्वेश्चन आपके सेम टू सेम क्वेश्चन फंसे हैं फ्रेंड्स। देखिए जितने भी क्वेश्चन कराए हैं वही सभी क्वेश्चन आपके बोर्ड के एग्जाम में आए हैं। आपका 95% आपके सिर्फ 2-3 वीडियो में हमने आपको बहुविकल्पी प्रश्न कराया था, उसी में से सभी फंसे हैं। देखिए फ्रेंड्स आपका क्या था कि हिंदी का 2023 का पेपर है, जिसमें ये आपका मॉडल है कि 801 डी ए है। आपका 17 नंबर का पूर्णांक था, 3 घंटा 15 मिनट का समय मिला था। चलिए आपका समय बर्बाद न करते हुए सीधे हम आपको प्रश्न दिखाते हैं कैसा प्रश्न आपका पेपर में पूछा था। देखिए फ्रेंड्स खंड अ में बहुविकल्पीय प्रश्न था आपका। पहला प्रश्न पूछा था कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल किस युग के लेखक हैं। फ्रेंड्स आचार्य रामचंद्र शुक्ल से आपको 1 2 3 बार आपको ये प्रश्न कराए थे कि देखिए इसका क्या था कि शुक्ल युग, द्विवेदी युग, शुक्लोत्तर या भारतेंदु युग। तो फ्रेंड्स एकदम सेम टू सेम यही कराए थे कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल किस युग के लेखक है, तो शुक्ल युग के थे। ठीक है, आपका अगला प्रश्न करवाए थे कि गबन की विधा है। गबन भी आप कई बार करवाए थे। देखिए आपको क्या है कि नाटक है, एकांकी है, उपन्यास है, कहानी है। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब आपका क्या है, उपन्यास है। तो गबन की विधा क्या है आपका, एक उपन्यास था। चलिए अगला देखिए आपका कंकाल था कि कंकाल के लेखक है मुंशी प्रेमचंद्र, जयशंकर प्रसाद, निराला या रामचंद्र शुक्ल। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब आपका है जयशंकर प्रसाद। कंकाल के लेखक कौन है फ्रेंड्स, जयशंकर प्रसाद है। आपका अगला सवाल था, देखिए फ्रेंड्स ये आपके सेम टू सेम यही प्रश्न आपको करवाए थे कि कलम का सिपाही कृति है, किसकी कृति है, यह ऑप्शन आपके सामने था। इसमें से इसका सही जवाब था डी, अमृत राय की कृति है। यानी कलम का सिपाही किसकी कृति थी, अमृत राय की। आपके सामने पांचवा नंबर का सवाल था कि शुक्ल युग की समय अवधि है, आपका ऑप्शन है। इसमें से इस प्रश्न का आपका सही जवाब होगा बी, 1919 से लेकर 1938 तक के जो बीच का समय था वह शुक्ल युग की समय अवधि था। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है साकेत। साकेत रचना है, यह ऑप्शन था आपका। तो इसमें से जो साकेत है मैथिली शरण गुप्त का था, तो इसका सही जवाब आपका था डी वाला आपका सही जवाब है। देखिए फ्रेंड्स अब महा महावे महादेवी वर्मा का आपको बताए थे कवयित्री कौन है, ये भी ऑप्शन में करवाए थे आपको। देखिए इसका ऑप्शन है कि प्रगतिवादी युग, द्विवेदी या छायावादी या प्रयोगवादी। तो फ्रेंड्स महादेवी वर्मा जो कवित्री हैं ये आपका एक छायावादी युग की कवित्री हैं। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे सात को सवाल सात नंबर का हो गया। अब आठवें नंबर का सवाल यहाँ पे देखते हैं। यहाँ पे देखिए आप फ्रेंड्स गंगा लहरी, ठीक है, गंगा लहरी रचना है। तो फ्रेंड्स गंगा लहरी किसकी रचना है, पद्माकर की है। तो इसका सही जवाब होगा ए। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स आपका आठ नंबर का नौवां नंबर का सवाल था, ये आपको दो या तीन बार ये प्रश्न करवाए थे कि आधुनिक काल की समय सीमा है। ठीक है, आपको सिर्फ अस्सी प्रश्न ही करवाए थे, उसमें से आपके पंद्रह प्रश्न सेम टू सेम फंसे हैं फ्रेंड्स। इसी तरह आपको मैथ में भी करवाएंगे, आप उस वीडियो को मैथ में जरूर देखिएगा, सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराएंगे आपको। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स, आधुनिक काल की समय सीमा है, ये ऑप्शन था और सेम टू सेम यही ऑप्शन आपके paper बहुविकल्पी में हम लिख के करवाए थे फ्रेंड्स। यदि आप वीडियो देखे होंगे तो आपको पता होगा कि कितने प्रश्न मेरे वीडियो से फंसा है, ठीक है। अब देखिए महादेवी वर्मा का कराए थे आपको प्रश्न कि इसमें पूछा, देखिए हम आपको कराए थे कि महावी-, महादेवी वर्मा की रचना कराए थे, जो कि यहाँ पे ऑप्शन थोड़ा सा उलट दिया है कि महादेवी वर्मा की रचना नहीं है, यहाँ पे नहीं पूछ दिया है। हम जो कि कराया था कि महादेवी वर्मा की रचना कौन है, इसमें से आपका महादेवी वर्मा की निहार है, सांद गीत है, दीप शिखा किसने लिखा है, महादेवी वर्मा की सभी रचना है, लेकिन एक युगांतर है, ये महादेवी वर्मा की रचना नहीं है, ठीक है। आपका अगला प्रश्न देखिए फ्रेंड्स, आपको ये प्रश्न दो तीन बार आपको कराए थे कि हास्य रस और, अ, करुण रस का करवाए थे, ठीक है, कि हास्य रस का अस्थायी भाव क्या है, करुण रस का अस्थायी भाव क्या है, करवाए थे। देखिए हास्य रस का अस्थायी भाव क्या है फ्रेंड्स, इसका सही जवाब आपका होगा बी, हास्य, यानी हास्य रस का अस्थायी भाव क्या है आपका, हास्य। आपका देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे प्रश्न है पीपर पात सरिस मंडोला अलंकार में आपको करवाए थे, यदि आप वीडियो देखे होंगे तो पता होगा कि यही उदाहरण आपको करवाए थे कि पीपर पात सरिस मंडोला में कौन सा अलंकार है, रूपक है, उपमा है, उत्प्रेक्षा, अनुप्रास है। तो इसका सही जवाब आपको होगा उपमा अलंकार। देखिए फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा प्रश्न फंसे हैं, ठीक है। इसी प्रकार से आप मैथ का सभी वीडियो अपलोड करेंगे, वो सभी वीडियो आप जरूर देखिएगा। हंड्रेड परसेंटेज आपका हंड्रेड परसेंट जितने प्रश्न करवाएंगे मैथ में सभी प्रश्न फंसेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। देखिए आपका है सोरठा छंद में चरण होते हैं, आपका रोला छंद, सोरठा छंद सभी करवाए थे। तो इस प्रश्न का आपका सही जवाब होगा ए, सोरठा छंद में कितने चरण होते हैं फ्रेंड्स, चार चरण होते हैं। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगले नंबर का सवाल है जो चौदह नंबर का है, उपदेश में प्रयुक्त उपसर्ग, ये आपको दो तीन बार करवाए थे, ठीक है। उपदेश शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है तो उप-, उपधन देश होगा, इसका क्या होगा, उपधन देश, तो इसमें उपसर्ग क्या है, उप है, तो इसका सही जवाब होगा आपका सी, ठीक है। उपदेश में उपसर्ग है, उप है। आपका अगला सवाल, ये भी आप मेरी वीडियो को जाके दोबारा देख सकते हैं कि प्रश्न फंसा है कि नहीं फंसा है। प्रत्यय आप करवाए थे बहुविकल्पीय में, प्रत्यय के भेद है, प्रत्यय के कितने भेद है फ्रेंड्स, दो भेद है, तो इसका सही जवाब होगा डी, प्रत्यय के कितने भेद है, दो भेद है। अब देखिए फ्रेंड्स आपको समास से पूरा करवाए थे कि समास में कौन सा, दो ही समास आपको पढ़ना था। ला हानि लाभ में समास है, तो फ्रेंड्स आपको बताए थे कि हानि और समास में कौन सा समास है, तो फ्रेंड्स ये आपके सामने ऑप्शन था जिसका इसमें सही जवाब होगा ए, हानि लाभ में कौन सा समास है, द्वंद्व समास है। आपका अगला सवाल है मछली का पर्यायवाची है, तो देखिए फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा मछली का पर्यायवाची का बी वाला सही होगा, मछली का पर्यायवाची होता है मीन, ठीक है।
आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि यद्यपि में कौन सी संधि है? यद्यपि में फ्रेंड्स आपका कौन सी संधि है? तो यण संधि है, तो इसका सही जवाब होगा यण संधि, ठीक है। आपका अगला सवाल है कि मधु शब्द का द्वितीय विभक्ति बहुवचन रूप है, यह भी आपको करवाए थे मधु, ठीक है, मधु शब्द का द्वितीय विभक्ति बहुवचन है, तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा डी, ठीक है, मधु शब्द का द्वितीय विभक्ति में और बहुवचन रूप क्या है? मधुनी है। आपका अगला सवाल है पठताम धातु का वचन एवं पुरुष है, तो पठताम धातु का वचन एवं पुरुष में आपका होगा प्रथम पुरुष है और द्वितीय वचन है, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए आपको 80 प्रश्न में से आपको बहुत से प्रश्न ऐसे सेम टू सेम फंसा है। आपको मैथ का बहुविकल्पीय प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न सभी करवाएंगे। यदि आप वीडियो को देखेंगे तो आपको पूरा 70 नंबर का जो पेपर है पूरा 70 में 70 आपका जो करवाएंगे वही छपेगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये था आपके बहुविकल्पीय प्रश्न।